यह जो रोहिच शर्मा है वो डूब्लिकेट है बॉडी डबल है जी हां आपने सही सुना यह हिटमैन नकली है ऐसा कहना है रावल पिंडी एक्सप्रेस शोईब अक्तर का वैसे शोईब अक्तर ने ऐसा क्यों कहा जानने के लिए देखते रहें क्रिक इंफॉर्मर भारती टीम इस वक्त एशिया कब 2023 में अपना दम दिखाती हुई नजर आ रही है नेपाल के खिलाफ मुकाबले में शानदार जीत दर्च करते ही टीम इंडिया सूपर फोर में आ गई और सूपर फोर राउन में भारत का पहला मुकाबला 10 सितंबर को पाकिस्तान के खिला जाएगा रहो ही स्टार बल्लेबास सस्ते में पवेलियन लौट गए थे जिसके बाद इशान किशन और हर्दिक पंडिया की शांदार बल्लेबाजी के दम पर टीम इंडिया सम्मान जनक स्कोर तक पहुँच पाई थी आपको बता दे कप्तान रहीच शर्मा पाकिस्तान के खिलाफ पिछले दो मुकाबलों में स्ट्रगल करते हुए नजर आये हैं जिसे लेकर पाकिस्तान के पूर्व दिगज खिलाडी शोयव अक्तर ने एक ऐसी बात कही है जिससे सुनकर रोहीच शर्मा के फैंस आग बबूला हो उठेंगे दरसल पिछले मैच में रोहीच शर्मा को शा शोयव बक्तर ने स्टार स्पोर्ट्स के शो गेम प्लैंट पर बात करते हुए कहा यह रोहीच शर्मा वो रोहीच शर्मा नहीं है यह उसका स्टंट डबल है शाहिन अफ्रीदी उसके दिमाग में बैठ गया है मैंने कभी उसे स्टांस चेंज करते हुए नहीं देखा स्ट गेंदों में छे चोके और पांच छक्के की मदद से 74 रनों की शानदार पारी खेली थी शानदार प्रदर्शन के दम पर रोहीच शर्मा ने प्लेयर ऑफ दु मैच का खिताब भी अपने नाम किया था और अब रोहीच शर्मा की नजबें पाकिस्तान की खिलाफ मैच में श रारा जवाब देने वाले हैं कमेंट में अपनी राय हमें जरूर बताएं अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और क्रिकेट से जोड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले